Hello everyone, welcome back to our channel. तो भाई देखो, Alcohol Phenol Ether के लास्ट ईयर मतलब 2023 जेईई मेंस में जितने भी क्वेश्चन आए थे उनकी हम प्रैक्टिस करेंगे एक एक करके। और अभी आज जो आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे उन सब में अच्छी बात क्या है कि सारे के सारे क्वेश्चन, चैप्टर तो आपका Alcohol Phenol Ether ही है, बट होंगे वाया कार्बोकैटायन। तो कार्बोकैटायन वाले क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आपको कैसे करनी है उसे देखते हैं ध्यान से। देखो भाई, तो सबसे पहले हमें क्वेश्चन में क्या कह रखा है कि हमें एक कंपाउंड दे रखा है, यहाँ पे OH दे रखा है और यहाँ पे इसका क्या करा रहा है बेटा, प्रोटॉन दे रखा है, प्रोटॉन से रिएक्शन करा रहा है। ध्यान रखना, दुनिया में सबसे पहली रिएक्शन एसिड बेस रिएक्शन ही होती है। तो सबसे पहले क्या होगा, इसके जो लोन पेयर है वो क्या करेंगे, ऑक्सीजन के अटैक करेंगे H प्लस पे, और यहाँ पे क्या आके लगेगा, OH है, एक और H आ जाएगा, यानी कि वाटर मॉलिक्यूल, और वाटर मॉलिक्यूल यहाँ से निकलते ही क्या होगा, कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन। तो सबसे पहला स्टेप आपका ये वाला हो जाएगा कि यहाँ पे कार्बोकैटायन बन गया। अब आपने पढ़ रखा होगा कि कार्बोकैटायन भैया अगर हम बनाएंगे रिएक्शन में तो हम कार्बोकैटायन का रीअरेंजमेंट जरूर कराएंगे, ठीक है, क्योंकि रीअरेंजमेंट से ही हम कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी पता करते हैं। क्योंकि यार फाइव मेंबर ऑलरेडी है, ये फोर मेंबर है, तो ये क्या करेगा, ये वाला बॉन्ड अपना तोड़ेगा और इसके साथ एक फाइव मेंबर की रिंग का फॉर्मेशन करेगा। तो अगला स्टेप क्या बनेगा, अगला स्टेप ये बनेगा कि एक तो हमारे पास आ, ये फाइव मेंबर रिंग हो गई और एक हमारे पास हो गया जो पहले फाइव मेंबर थी वो वाली, ठीक है, और इस वाले बॉन्ड पे यानी कि इस वाली रिंग में यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज होगा। अब क्या होगा, अब आपका जो ये वाला फाइव मेंबर रिंग है ये क्या करेगा, ये अपना बॉन्ड तोड़ेगा, ठीक है, और अपने आप को कन्वर्ट करेगा किसमें, सिक्स मेंबर रिंग में। रिंग का एक्सपेंशन तब तक कराओगे जब तक होगा, ठीक है। देन अब क्या होगा, अब हमारे पास एक तो आ गया फाइव मेंबर रिंग ये वाला, और एक हो गया अपने पास सिक्स मेंबर रिंग। इसने एक्सपेंड किया तो पॉजिटिव चार्ज इसके ऊपर रहेगा यहाँ पे, ठीक है। अब क्या होगा, ये फाइव मेंबर क्या करेगी, ये भी एक्सपेंड करेगी, तो ये वाला बॉन्ड ब्रेक करके एक्सपेंशन के बाद होगा क्या कि हमारे पास दो सिक्स मेंबर रिंग जो है वो फॉर्म्ड हो जाएंगी, ठीक है, एक पहली वाली सिक्स मेंबर और दूसरी ये वाली सिक्स मेंबर। और उसके बाद भी क्या होगा, यहाँ पे एक पॉजिटिव चार्ज रहेगा। देन उसके बाद अगर आप क्वेश्चन में ध्यान से देख पा रहे हो तो हीट कर रखा है, इस हाइड्रोजन को निकालेंगे मतलब डिहाइड्रेशन कराएंगे और ये वाला बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाएगा। देन फाइनल हमारा जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, यहाँ पे एक एल्कीन का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो आई होप आपको ये क्वेश्चंस आते होंगे, इन क्वेश्चंस की बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करिएगा। बेसिकली चैप्टर आपका Alcohol Phenol Ether है, लेकिन हमने क्या करा, कार्बोकैटायन बनाया, कार्बोकैटायन को फिर हम रीअरेंज करते गए तब तक जब तक उसकी स्टेबिलिटी हमें प्रॉपर्ली ना मिल जाए। और ऐसे करते करते क्या हुआ, दो सिक्स मेंबर रिंग का फॉर्मेशन हुआ। देन उसके बाद क्योंकि यहाँ पे हीट भी कर रहा था तो हमने हीट करके एक हाइड्रोजन को एलिमिनेट करके डबल बॉन्ड उसका बना दिया, ठीक है। आई होप ये आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा।